हालेलुया। धन्यवाद Yeshu, धन्यवाद Yeshu प्रभु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो। In the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से इस सुंदर से दिन के लिए, पवित्र दिन के लिए हम प्रभु आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर आज आपने हमें हर तरीके से सुरक्षित रखा, आपने हमारी सहायता की, मदद की। प्रभु हम आपके सामने आज सुंदर सुबह के लिए प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं कि परमेश्वर जो भी आज आपके बच्चे, आपके बेटे और बेटियाँ आपसे दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं, उनके जीवन में हर तरीके के डर को दूर कर प्रभु, क्योंकि हम जानते हैं हमारे मन में बहुत सारी चीज़ों को लेकर के डर बैठा हुआ है। Yeshu मसीह कहते हैं मैं तुझे बचाऊंगा, डरो मत, विश्वास रखो, मैं तुम्हारा जिंदा जीवित यहोवा परमेश्वर हूँ। जब मैं तुम्हारे पापों को क्षमा कर सकता हूँ, जब मैं तुम्हें डेली ज़िंदगी एक नई देता हूँ, एक नया श्वास देता हूँ, एक नया सूर्य उदय होता है, एक नया प्रकाश आपके जीवन में आप देख पाते हैं, तो मैं तुम्हारे डर को क्यों नहीं दूर करूँगा, मैं क्यों नहीं आपको बचाऊँगा? क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है जिस दिन हमारे अंदर ये विश्वास कॉन्फिडेंस के साथ रहेगा, उस दिन हमारे अंदर बहुत सामर्थ्य और बहुत ताकत रहेगी। हालेलुया। मेरे प्रिय भाइयों, परमेश्वर ने बाइबल में सैकड़ों बार कहा है डरो मत, लेकिन इसका मतलब क्या है? परमेश्वर ने तो कई बार कहा कि डरो मत, इसका मतलब क्या है? बहुत सारी बातों का मतलब होता है, लेकिन हमें पता नहीं होता। लेकिन जब हम पढ़ते हैं बाइबल के वचनों को तो बहुत सारी बातें हमारे अंदर आती हैं। किस तरीके से क्या मेरा आत्मिक विश्वास आगे बढ़ता है, क्या मैं पाप करता हूँ, क्या मैं गुनाह करता हूँ, बहुत सारी चीज़ों को लेकर के आप डरे हैं। जैसे आपके घर में पैसा नहीं है, नौकरी नहीं है, या आपकी नौकरी जा रही है, ये इसकी बात की चिंता हो सकती है, आप डरे हुए हैं। या आपके बच्चे आपके लाइफ, आप अपने लाइफ में अच्छा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, उस चीज़ को आपको डर है, भय है। क्योंकि परमेश्वर वचन कहता है मैं तुझे तो बचाऊंगा, लेकिन तू डरता किस बात से, भय किस बात से खाता है? तो मेरे प्रिय भाइयों, इस सुंदर से सुबह के लिए परमेश्वर आपके आपके परिवार को बहुत बड़ी ब्लेसिंग देने जा रहा, आपको आशीष देने जा रहा। क्योंकि परमेश्वर वचन कहता है बहुत सारी चिं-, बहुत सारी चिंताओं को लेकर के हमारे मन में डर बैठा रहता है और हम उन चीज़ों, डरों को और अपने अंदर हावी होने देते हैं। तो हमारे अंदर एक दिन ऐसा होता है कि छोटी-छोटी बात के लिए हम डरते हैं। क्या है हमारा इस संसार में? क्या जो हम सांस लेते हैं हमारे बस में है? नहीं। जो आज हम जिंदा हैं क्या हम अपने बस में हैं? नहीं। क्या हम जो कुछ करते हैं अपने द्वारा करते हैं? नहीं। वो सब परमेश्वर जो आपके जीवन में देख रहा है उसके द्वारा हो रहा है। वो परमेश्वर का वचन कहता है जिस दिन तुम विश्वास और भरोसा के साथ आगे बढ़ोगे और हर प्रकार की बुराइयों के साथ जब लड़ोगे तो परमेश्वर का वचन कहता है तुम्हें उस दिन डर नहीं लगेगा, उस दिन तुम्हें भय नहीं लगेगा। क्योंकि प्रभु का वचन यही कहता है, लिखा गया है यशायाह के द्वारा अध्याय इकतालीस और वचन नंबर दस में लिखा है, इसलिए मत डर, क्योंकि परमेश्वर वचन कहता है जिस तरीके से लिखा गया है, क्योंकि मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताक, क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ, मैं तुझे दृढ़ करूँगा और तेरी सहायता करूँगा, अपने धर्म दाहिने हाथ से मैं तुझे संभाले रहूँगा। हालेलुया।
जिस तरीके से यशायाह ने यहाँ पे कहना चाहता है कि मत डर, संसार में हालांकि हर चीज़ का हमें टेंशन होता है, हर एक चीज़ का होता है। जो भी हम कार्य करते हैं, अभी हम प्रार्थना भी करते हैं तो चिंता और डर की वजह से ही करते हैं। ये बात याद रखिएगा, क्योंकि हमारे अंदर एक डर जो शैतान बैठा के बैठा है ना, वो और डर को हमें निकालना है और प्रार्थना करना है, रिसीव करना है कि परमेश्वर मेरे जीवन में ये हर प्रकार की चिंताओं को क्यों नहीं दूर करता, मैं क्यों इतना डरा हूँ, भयभीत हूँ। क्योंकि परमेश्वर वचन कहता है, राजा दाऊद ने कहा, भजन संहिता अध्याय तेईस और वचन नंबर चार में लिखा है, चाहे मैं घोर अंधकार से चलूं, अनेक प्रकार की तराइयों से गुजर करके चलूं, तो भी हानि से ना डरूंगा, क्योंकि मैं तू मुझे हर घड़ी हर वक्त मुझे संभालता है और तेरी लाठी और तेरे सोंटे से मुझे शांति मिलती। यहाँ पे राजा दाऊद का कहने का मतलब है, चाहे मैं कितने भी घोर अंधकार में चलूं, चाहे मैं कितनी भी कठिन भरी हुई सभा में चलूं, कामों में चलूं, दिक्कतों में चलूं, बिजनेस में चलूं, चाहे जितना मैं घोर अंधकार में चलूं, तो भी मैं चाहे जितना मेरे अंदर हानि हो जाए मेरे शरीर में या मेरे बिजनेस, मेरे अनेक प्रकार की चीज़ों में, मैं डरूंगा नहीं, क्योंकि जो परमेश्वर ने मुझे दिया है तो वो देगा। यदि आज मेरे सब कुछ मेरा ख़त्म भी हो चुका तो हमें डरना नहीं है, हमें भयभीत नहीं होना है, क्योंकि वो परमेश्वर की सामर्थ्य के द्वारा जब हम डरते नहीं हैं तो परमेश्वर हमें कहता है कि मैं तुझे हर वक्त मैं तुझे शांति दूंगा और तुझे बचाऊंगा। क्योंकि परमेश्वर वचन कहता है, लिखा गया है जिस तरीके से भजन संहिता अध्याय सैंतीस और वचन नंबर एक में लिखा है, यहोवा मेरी ज्योति और मेरा उद्धार है, मैं किससे डरूं? यहोवा मेरे जीवन का दृढ़गढ़ है और मैं किससे डरूं? यहाँ पे जिस तरीके से राजा दाऊद कहता है वचन के द्वारा कि यहोवा मेरी ज्योति है, मतलब प्रकाश है और मेरा उद्धार है, मैं किससे डरूं? जब मेरा परमेश्वर मुझे रोश, रोशनी देने वाला है, प्रकाश देने वाला है मेरे जीवन में, मुझे दिखाता है, मुझे चलाता है, और जिस तरीके से वो मेरा उद्धार करने वाला है, तो मैं किससे डरूं, किस बात से भय खाऊं? तो मेरे प्रिय भाई बहनों, इसीलिए परमेश्वर का वचन कहता है कि आपको जीवन में डरना नहीं है, भयभीत नहीं होना है, क्योंकि प्रभु का वचन यहाँ पे कहता है, फिर आगे लिखता है राजा दाऊद यहाँ पे, परमेश्वर हमारा शरणस्थान और बल है, संकट में अति सहज से मिलने वाला है, सहायक है, इसलिए ना हम डरेंगे, चाहे पृथ्वी डगमगा जाए और चाहे पहाड़ समुद्र में गहराई में गिर जाए या उसका जल गरजे उठे और झाग उगले या पहाड़ अपनी लहरों से कांप उठे, लेकिन हमें फिर भी नहीं डरना है, नहीं भयभीत होना है, क्योंकि जब तक परमेश्वर के अनुसार हमारे जीवन में योजनाएं नहीं हैं तब तक वो पूरी नहीं होंगी। और यदि हैं तो चाहे समुद्र इधर से उधर हो जाए, दुनिया इधर से उधर हो जाए, लेकिन वो आपके जीवन में हो करके रहेगा। याद रखना और विश्वास रखना कि परमेश्वर हमारी सामर्थ्य और ताकत के द्वारा हमारे अंदर वो ताकत देता है, एनर्जी देता है।
क्योंकि परमेश्वर का वचन यहाँ पे कहता है, लिखा गया है यूहन्ना पुस्तक अध्याय चौदह और वचन नंबर सत्ताईस में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा, मैं तुम्हें शांति दिए जाता हूँ, अपनी शांति मैं तुम्हें देता हूँ, इसलिए आपके जीवन में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और ना ही डरो, क्योंकि जिस समय आप डरेंगे, भयभीत होंगे, तो उस समय आपके अंदर विश्वास डगमगाएगा, आपका विश्वास मजबूत नहीं होगा। क्योंकि परमेश्वर जानता है, जिस तरीके से पतरस जब प्रभु यीशु मसीह के सामने था तो छोटी से छोटी बात को लेकर के डर जाता था, तो क्या हुआ, डूब जाता है। तो इसलिए परमेश्वर वचन कहता है, एक चीज़, एक, एक निशाने पर जब हम कोई चीज़ को देखते हैं, एक लक्ष्य होता है, तो उसमें हमें डर नहीं लगता, हमें भय नहीं लगता है। तो मेरे प्रिय भाइयों, आइए सभी लोग मिलकर के प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन की रक्षा और सुरक्षा करने वाला वो खुदा है। आपके बच्चे, आपके बेटे और बेटियां इस समय प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से। खुदावंद, हम आपकी महिमा करते हैं, यीशु राजा मेरी सृष्टि के मालिक उद्धार करता, आप हमें जीवन देने वाले, श्वास देने वाले परमेश्वर, आज जो बच्चे आपके सामने आप विनती करते हैं, दुआ करते हैं अपने घुटने को टेक करके पिता परमेश्वर, आज उनकी प्रार्थना को सुनने वाले आप हैं, उनकी हर प्रकार के दुख और हर प्रकार की समस्याओं से उन्हें बचाने वाले आप हैं पिता परमेश्वर। हालेलुया, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु प्रभु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से वो हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्मा इनके जीवन से निकलने पाए। हर प्रकार की समस्याओं के लिए हम दुआ करते हैं कि विनती करते हैं कि परमेश्वर, आज जिनके बच्चे आज उदास हैं, नौकरी को लेकर के पिता परमेश्वर, जॉब को लेकर के या बीमारी को लेकर के पिता परमेश्वर, आप उसे हर प्रकार से छुटकारा देने वाले हैं। यीशु मसीह के नाम से हम विनती करते हैं, प्रार्थना करता जितने बहनें हैं, आज जितने भाई हैं पिता परमेश्वर, आप जितने मसीह भाई बहन इस समय प्रार्थना करते विनती करते हैं, आज जिनके घर में लड़ाई और झगड़े हैं, जिनके घर में मारपीट है, अनेक प्रकार की समस्याएं, अनेक प्रकार के दुख है पिता परमेश्वर, हम आपके सामने प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं पिता परमेश्वर सुंदर से समय के लिए कि परमेश्वर उनके जीवन की हर प्रकार की देख रेख करने वाले हैं, उनके हर प्रकार की बीमारियों में आप उनकी मदद करने वाले और सहायता करने वाले हैं। हालेलुया, हालेलुया, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु प्रभु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा करते हैं प्रभु की आज आपके जीवन के द्वारा पिता परमेश्वर बहुत सारे लोग चंगे होंगे, उनके जीवन में हर एक काम के आप सफल करेंगे, हर प्रकार की बीमारियों से आप उन्हें आज़ाद करेंगे, हर प्रकार के दुख, हर प्रकार के संकट से उन्हें आज़ाद करेंगे। आज जिनके घुटनों में दर्द है या पैरों में दर्द है या किसी भी प्रकार की कोई बीमारी है, यीशु मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं कि आज वो विनती और प्रार्थना के द्वारा रिसीव करते हैं प्रार्थना को कि परमेश्वर आज उनके बच्चों की देख रेख करने वाले, उनके घर परिवार, उनके माता पिता भाई बहनों की रक्षा और सुरक्षा करने वाले हैं, उनकी हर प्रकार से मदद और सहायता करने वाले हैं। यीशु मसीह के नाम से हम आपकी महिमा करते हैं, आपकी प्रशंसा करते हैं कि परमेश्वर आज उनके जीवन की रक्षा कर, सुरक्षा कर, उनको बदल पिता परमेश्वर के कि वो आपसे प्रेम करने वाली यीशु मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से वो हर प्रकार की दुष्ट आत्माएं, गंदी आत्मा जिनके घरों में इस समय उपस्थित है पिता परमेश्वर, आज जो दुष्ट आत्मा से ग्रसित है यीशु मसीह के नाम से उसके लिए आज्ञा देते हैं कि इसी वक्त उनके घर से वो दुष्ट आत्मा और बीमारियाँ, मैं बहुत सारी मसीह भाई बहनों को घर में देख पा रहा हूँ, बहुत सारी तस्वीरें टंगी हुई, लेकिन यीशु मसीह के नाम से आज वो हर प्रकार की प्रार्थना करने के बाद अपने घर को अच्छी तरीके से देखें। आज जिनके घरों में शैतानी ताकत और हर प्रकार के बंधन आपके घर में बांध चुके हैं यीशु मसीह के नाम से, जो लोग आपसे जलते हैं, जो लोग आपसे जलन रखते हैं, यीशु मसीह के नाम से उनकी हर प्रकार की मनोकामनाओं को जो चाहते हैं कि मेरे मन की अच्छा पूरी हो, लेकिन यीशु मसीह की, यीशु मसीह के नाम से उनकी जो दुष्ट आत्माएँ, गंदी आत्मा किसी प्रकार की मनसा पूरी ना होने पाए। पिता परमेश्वर, आप अपने बच्चों की रक्षा और सुरक्षा करने वाले हैं, उन्हें देख रेख करने वाले हैं, उन्हें बचाने वाले हैं, उनकी हर प्रकार की समस्याओं में आप उनकी मदद करने वाले यीशु मसीह के नाम से। मेरे प्रिय भाई बहनों, आपको डरना नहीं, आपको भयभीत नहीं होना है। इस प्रार्थना को सुनते रहिए, आपके जीवन में आपको ब्लेसिंग मिलने वाली है, आपको आज़ादी मिलने वाली है, आपको हर प्रकार के दुख से, हर प्रकार के संकट से प्रभु आपको बचाने वाला है। परमेश्वर आपके जीवन की रक्षा और सुरक्षा करने वाला है। यीशु मसीह के नाम से इस नए साल में पिता परमेश्वर इनके जीवन की बदल पिता परमेश्वर के की आपसे विनती और दुआ करते यीशु मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से इनके हर एक कामों में आप इन्हें सफल बनाएं। जो भी आपके बच्चे, आपके बेटे और बेटियां, जिनके माता पिता भाई बहन अपने बच-, अपने भाई बड़े छोटे और बेटे को लेकर के परेशान है कि मेरा बेटा क्या करेगा, मुझे, मुझे कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन प्रभु ने रास्ता मार्ग देने वाले आप हैं। उनके माता पिता उनके बच्चों की रक्षा करने वाले आप हैं, उन्हें अच्छी रास्ता अच्छा मार्ग दिखाने वाले यीशु मसीह के नाम से आप हैं। हालेलुया, हालेलुया, धन्यवाद Yeshu. In the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से हम विनती करते हैं, दुआ करते हैं परमेश्वर कि हर प्रकार से प-, पवित्र आत्मा के द्वारा उनके जीवन में ब्लेसिंग हो यीशु मसीह के नाम से, आशीष आए यीशु मसीह के नाम से, उनके हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्मा उनके जीवन से निकलने पाए यीशु मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं। हालेलुया, हालेलुया, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। यीशु मसीह के नाम से इसी वक्त वो शैतानी ताकत, वो बंधन, वो टूटे, जो दुष्ट आत्मा, जो रोगाणु, विषाणु, निर्बलताओं के साथ आते हैं उनके जीवन में, हर प्रकार की जो पवित्र आत्मा के द्वारा उनकी सहायता करें, उनकी मदद करें यीशु मसीह के नाम से। यीशु राजा मेरे परमेश्वर, आपने हमारे लिए अपने आप को बलिदान किया, चढ़ाया यीशु मसीह के नाम से। हम विश्वास करते हैं उस पवित्र लहू के नाम से पिता परमेश्वर, जो आपने हमारे हम सब पापियों को बचाने के लिए अपना लहू बहाया पिता परमेश्वर। आपने मुर्दों को अच्छा किया, आपने जिंदा किया पिता परमेश्वर, आपने कोढ़ियों को शुद्ध किया, आपने अनेक प्रकार की बीमारियों को आपने ठीक किया पिता परमेश्वर। आज जिन बहनों के शरीर में किसी प्रकार की, अंग में किसी प्रकार की कोई दिक्कत है यीशु मसीह के नाम से, आज वो सब कुछ ठीक होने पाए पिता परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं, आज जितने मेरे मसीह भाई बहन हैं जो आज किसी भी प्रकार से रोग से आप ग्रसित हैं, आपके चमड़ी में, आपके शरीर में, आपके किसी भी अंग में, किसी भी हिस्से में यदि आपको तकलीफ हो रही है तो यीशु मसीह के नाम से आप पानी उठाएंगे, आप पानी उठाएंगे और आज्ञा देंगे, वो हर एक एक मसीह भाई बहन प्रार्थना के अंतिम में वो पानी को पिएगा, ताकि आपके जीवन में आपको ब्लेसिंग करेगा। इस नए साल में आपके शरीर में जो भी किसी प्रकार की चमड़ी में, किसी प्रकार के शरीर के अंदर या किसी भी प्रकार की बीमारी होगी, या सिर में दर्द है, या पैरों में दर्द है, या घुटनों में दर्द है, या किसी भी प्रकार की बीमारी आपके हाथों में, आपके पैरों में, आपके शरीर में, आपके फेस में, आपके चेहरे में, आपके किसी भी हिस्से में क्यों ना हो, चाहे वो गुप्त बीमारी क्यों ना हो, Yeshu मसीह के नाम से वो सब कुछ दूर होगी Yeshu मसीह के नाम से। Yeshu मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं, जितने मेरे मसीह भाई बहन इस समय पानी को रखे हुए हैं Yeshu मसीह के नाम से अपने हाथों में पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से आज वो हर प्रकार की बीमारियों के लिए आज्ञा देंगे। जो जिसके शरीर में जो बीमारी है, जो दुख है, परेशानियां हैं, वो आज जो है किसी प्रकार का फीवर क्यों ना हो, बड़े से बड़े कैंसर क्यों ना हो, Yeshu मसीह के नाम से आज वो सब कुछ ठीक होगा Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से हम विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर इस सृष्टि के मालिक को उद्धार करता जीवन देने वाले पवित्र आत्मा, सतकलम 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 सतकलम, दुष्ट आत्मा, गंदी आत्मा Yeshu मसीह के नाम से वो इसी वक्त उनके शरीर से निकलेगी Yeshu मसीह के नाम से, पवित्र आत्मा के द्वारा Yeshu मसीह के नाम से। जैसे ये पानी लोग पिएंगे Yeshu मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं, वो हर प्रकार की शैतानी ताकत, वो हर प्रकार के बंधन, जो काम में रुकावटें आ रही हैं, जो एक दूसरे से जलन रखते हैं Yeshu मसीह के नाम से, जो पड़ोसी इनसे जलन रखता है Yeshu मसीह के नाम से और उन्हें अच्छा नहीं रखना चाहता है, अच्छे से नहीं देखना चाहता है, वो उनके घरों में टोना टोटका करते Yeshu मसीह के नाम से। हम आज्ञा देते हैं इसी वक्त उनके जीवन से वो शैतानी ताकत, वो बंधन, वो हर प्रकार की मुसीबत आज इनके जीवन से आजाद होने पाई Yeshu मसीह के नाम। हर वो प्रकार की समस्याएं इनके जीवन से निकलेंगी Yeshu मसीह के नाम से। विश्वास रखिए, आपके जीवन से वो हर प्रकार की बीमारियां, हर प्रकार के रोगाणु विषाणु, हर प्रकार के जो काम आपके नहीं बनते हैं वो भी आपके काम बनेंगे। जिसके पेटों में दर्द है, सिर में दर्द है, या किसी प्रकार की हड्डी में कोई प्रॉब्लम आ गई है, फ्रैक्चर हो गया है, किसी प्रकार के उनके जीवन में इन्फेक्शन हो गया Yeshu मसीह के नाम से, या किसी प्रकार का कोई घाव हो चुका है Yeshu मसीह के नाम से, हम उसके लिए विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, दुआ करते हैं Yeshu मसीह के नाम से। आज उनके जीवन से परमेश्वर मेरे सृष्टि के मालिक को उद्धार करता पवित्र आत्मा के द्वारा उनके जीवन में उस पानी में जाए पिता परमेश्वर, और जैसे उस पानी को वो रिसीव करेंगे विश्वास के द्वारा उसके जीवन में उसी वक्त जो भी बीमारी होगी, जो भी दर्द होगा Yeshu मसीह के नाम से वो ठीक होगा Yeshu मसीह के नाम से। वो विश्वास करते हैं पिता परमेश्वर, बिलीव करते हैं Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त in the name of Jesus हम आज्ञा देते हैं, आज्ञा देते हैं Yeshu मसीह के नाम से पवित्र आत्मा के द्वारा। और जितने मेरे मसीह भाई बहन हैं कमेंट के माध्यम से बताते कि मेरे शरीर में दिक्कत है, मुसीबत है, उसके लिए भी प्रार्थना करते हैं Yeshu मसीह के नाम से। जितने लोग परमेश्वर के वचन के द्वारा भेजते हैं पिता परमेश्वर उनके जीवन में बहुतायत से आशीष देना Yeshu मसीह के नाम से। आज उनके बच्चों के जीवन की रक्षा कर, सुरक्षा कर, उन्हें देख रेख कर, उनकी हर प्रकार की, हर प्रकार की बुराइयों को आप दूर करेंगे Yeshu मसीह के नाम से। मैं जानता हूं पिता परमेश्वर आप हर एक अपराधों और गुनाहों को क्षमा करने वाले हैं। जो किसी से गलती हुई हुई पिता परमेश्वर उसे आप क्षमा करते हैं। मैं जानता हूं पिता परमेश्वर कि आप पवित्र हैं Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से। हालेलुया, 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 हालेलुया। सतकलम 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 Yeshu मसीह के नाम से, Yeshu मसीह के नाम से, Yeshu मसीह के नाम से, इसी वक्त उनके शरीर से जिस समय ये पानी को पिएंगे पवित्र आत्मा के द्वारा Yeshu मसीह के नाम से दूर होगी Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से वो हर प्रकार के बंधन आपके जीवन से टूटने वाले हैं।
वो जो आपकी शैतानी ताकत, आपके बंधन, आपके कामों में रुकावटें ला रही हैं, आपकी बीमारियां नहीं ठीक हो रही, दुख नहीं ठीक जा रहा Yeshu मसीह के नाम से, वो आपके घरों में पैसे की दिक्कत प्रॉब्लम आ रही Yeshu मसीह के नाम से, हर वो प्रकार की समस्याओं के लिए हम आज्ञा देते हैं Yeshu मसीह के नाम से, निकल Yeshu मसीह के नाम। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा इनके घरों में पिता परमेश्वर उतरे Yeshu मसीह के नाम से। आज इसी वक्त पिता परमेश्वर ये रिसीव करते हैं Yeshu मसीह के नाम से, in the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से हम धन्यवाद करते हैं, आपकी महिमा करते हैं Yeshu मसीह के नाम से कि आज आपने उनके जीवन की बीमारियों को आप ठीक कर दी Yeshu मसीह के नाम से। मेरे प्रिय भाई बहनों, परमेश्वर आपके जीवन में आपको बहुत सारी ब्लेसिंग, आपको आशीष देने जा रहा है Yeshu मसीह के नाम से। पिता परमेश्वर आपके प्यारे बेटे Yeshu मसीह महान, जो हमारा गुरु है, जो हमारा उद्धारकर्ता, जीवन देने वाला परमेश्वर, उसके चरणों में इस प्रार्थना को रखते हैं पिता परमेश्वर। और पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से आपका धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, आमीन। मेरे प्रिय भाई बहनों, आपको भरोसा रखना और विश्वास रखना इस प्रार्थना के द्वारा जितने मसीह भाई बहन हाथ में पानी लिए थे, उसके जीवन में आज जो भी बीमारी होगी, दुख होगी, तकलीफ होगी, वो सब कुछ दूर होगी। यदि किसी के दर्द है तो आप उसे विश्वास के द्वारा उसे विश्वास दिला करके प्रार्थना में जो आपने पानी लिया था उसे पिलाइए। इसी वक्त आपके जीवन में बड़ी से बड़ी गवाही आएंगी। और आप दिए गए स्क्रीन नंबर पर अपनी गवाहियों को जरूर शेयर करें, वीडियो बना करके जरूर भेजें, ताकि परमेश्वर की महिमा हो, स्तुति हो और परमेश्वर के वचन के द्वारा आपको बहुत सारी ब्लेसिंग आशीष मिले। मेरे बहुत सारे मसीह भाई बहन हैं जो ग-, वचन के द्वारा और जो वचन को सीखते हैं, प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं और मदद करना चाहते हैं, तो आप दिए गए, आप दिए गए स्क्रीन नंबर पर जो नंबर दिखाई उसमें आप दान राशि भेज सकते हैं। परमेश्वर आपको उसमें बहुत सारी ब्लेसिंग करेगा, बहुत सारी आशीष देगा। परमेश्वर आपके जीवन में बहुत सारी आशीष दे। आमीन।